Hi everyone, welcome to DIGITAL GK CLASSES। तो आज हमारी हिस्ट्री का जो है आठवां क्लास है। तो अभी तक हमने जो है टोटल एट क्लास कर लिए हैं। इसके पहले की जितनी भी क्लासेस हैं प्लीज़ वन बाय वन देखना, तभी जाकर आपको चीज़ें समझ में आएंगी। जिसने पहले की क्लासेस नहीं देखी है, एसएसटी दिसंबर के नाम से मैंने प्लेलिस्ट बनाया हुआ है, जिसमें आपको हिस्ट्री, ज्योग्राफी, सभी सब्जेक्ट्स, जो मतलब कि एसएसटी में मान लो हिस्ट्री हो गया, ज्योग्राफी हो गया, पॉलिटी हो गया, पैडागॉजी, सब एक ही प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। और सब पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम पे भेज ही देती हूँ, तो उसका आपको टेलीग्राम का लिंक कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। देखिए आज का जो चैप्टर है ना बहुत इंपॉर्टेंट है। आज के चैप्टर में से डायरेक्ट सीधे सीधे क्वेश्चन पूछा हुआ है। अभी जब मैं संडे को आपको आपका जो पीवाईक्यू कराऊंगी, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, आप खुद समझ जाएंगे कि अगर आपने हिस्ट्री का आठ चैप्टर पढ़ लिया है तो इस आठ चैप्टर में से कितनी बार CTET ने पूछा है, इस बार भी पूछेगा। वैसे भी हम एनसीईआरटी फॉलो कर रहे हैं और आप जानते हैं कि अभी आप सिक्स क्लास के एनसीईआरटी का हम हिस्ट्री पढ़ रहे हैं, उसके बाद से हम सेवन क्लास का पढ़ेंगे, then eight का, और डेली आपको दो दो क्लासेस तो मिल ही रही हैं। एक आपको बारह बजे हिस्ट्री का मिल जाता है और दो बजे आपको ज्योग्राफी का मिल जाता है। तो इस तरीके से हमारा बहुत जल्दी जो है एसएसटी खत्म हो जाएगा, then हम बस रिवीजन करेंगे, ठीक है। और आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, अभी तक वन थाउजेंड लाइक्स का टारगेट नहीं हो पाया है, प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है कि लाइक का बटन जरूर दबा दें। इससे बस एक मोटिवेशन मिलता है और हर दिन क्लासेस मैं आपको टाइम पर दे पाऊँ तो मुझे बहुत ही अच्छा लगता है कि आप जो है वीडियो को पसंद कर रहे हैं, साथ में आप कमेंट भी करते हो और आप सभी के एक एक कमेंट का मैं रिप्लाई भी करती हूँ, ठीक है। तो प्लीज़ आज वन थाउजेंड लाइक्स का टारगेट है, देखते हैं आज वन थाउजेंड लाइक्स का टारगेट पूरा होता है या नहीं। देखिए ये जो आठवां चैप्टर है ना, गांव शहर और व्यापार से रिलेटेड है। बेसिकली यहाँ से बहुत बार क्वेश्चन पूछा है कि लोहे की खेती, लोहे का जो औजार है कब आ, मिला था, किस वर्ष स्टार्ट हुआ था। तो जो जो चीज़ें पूछी गई हैं वही मैं आपको बताऊंगी। सबसे पहले देखिए जो इंपॉर्टेंट है आप वही नोट करना अपने कॉपी में, और बाकी पीडीएफ पूरा ऐसे ही हाईलाइटेड वाला टेलीग्राम पे मिल जाएगा। मैंने हाईलाइट किया हुआ है ताकि आप समझ सके कि ये इंपॉर्टेंट है। देखो लोहे के औजार और खेती से कैसे क्वेश्चन पूछा है कि आप जानते हो कि लोहे का प्रयोग आज तो आम बात है, बट लोहे की चीज़ें हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी का हिस्सा बन गई हैं। इस उपमहाद्वीप में लोहे का प्रयोग लगभग तीन हजार साल पहले शुरू हुआ था। ये क्वेश्चन पूछा हुआ है कि लोहे का प्रयोग कितने हजार साल पहले शुरू हुआ था, तो तीन हजार साल। और ये मिला कहाँ से था, तो हमने पहले वाले चैप्टर में पढ़ा है डिटेल में कि महापाषाण कब्रों में लोहे के औजार और हथियार बड़ी संख्या में मिले हैं। तो लोहे के औजार आपको कहाँ पर मिला है, महापाषाण कब्रों में। ये भी एक क्वेश्चन बन गया, ठीक है, जो कि मैंने आपको क्लास फोर में पढ़ाया हुआ है, आप डिटेल में देख सकते हो। तो देखो लोहा तो आपको तीन हजार तीन हजार साल पहले शुरू हुआ था लोहे का प्रयोग, ये प्रयोग की बात हो रही है। करीब पच्चीस सौ वर्ष पहले लोहे के औजारों के बढ़ते उपयोग का प्रमाण मिलता है। तो प्रमाण कब मिलता है, पच्चीस सौ। इनमें जंगलों को साफ करने के लिए कुल्हाड़ियां और जुताई के लिए हलों के फाल शामिल हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो।
क्योंकि आप जानते हो ना कि ये कुल्हाड़ी हो गई, जुताई हो गई, ये खेती में बहुत ज़्यादा इसका यूज़ होता है। जैसे कि आप देखिए यहाँ पर ये हसिया है, ये आपकी कुल्हाड़ी है और ये आपका सड़सी है, तो इनका प्रयोग होता था, ठीक है। अब उसके बाद से क्या हुआ कि कृषि उत्पादन बढ़ाने के लिए अन्य कदम उठाए गए। मान लो आपको कृषि उत्पादन करना है तो उसमें अगर समृद्ध गांवों के बिना राजाओं तथा उनके राज्यों का बने रहना मुश्किल था। जिस तरह कृषि के विकास में नए औजार तथा रोपाई महत्वपूर्ण कदम थे, उसी तरह सिंचाई भी काफ़ी उपयोगी साबित हुई। इस समय सिंचाई के लिए नहरें, कुएं, तालाब तथा कृत्रिम जलाशय बनाए गए। यहाँ से उतना इंपॉर्टेंट नहीं पूछा जाएगा, बेसिकली यहाँ से दो से तीन पॉइंट मैंने आपको जो बताया ये आपको नोट करना है, ठीक है। बट फिर भी हम पूरा पढ़ेंगे ताकि आपको अच्छे से याद हो जाए। उसके बाद से यहाँ से देखिए गांव में कौन रहते थे, तो इस उपमहाद्वीप के दक्षिणी तथा उत्तरी हिस्सों के अधिकांश गांव में कम से कम तीन तरह के लोग रहते थे। और ये क्वेश्चन पूछा हुआ है कि कौन से कितने तरह के लोग रहते थे, तीन तरह के। तमिल क्षेत्र में बड़े भूस्वामियों को वेल्ला, साधारण हलवाओं के उड़वार और भूमिहीन मजदूर, दास, कडेसियार और अदमई कहलाते थे। तो ये आपको पूरी लाइन याद रखनी है। एक बार वेल्ला से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा था कि किसको कहते हैं, तो तमिल क्षेत्र में बड़े भूस्वामियों को कहते हैं वेल्ला, ठीक है। तो ये वाली पूरी लाइन आप नोट कर लेना। चलो अब यहाँ से देखो, जो जो मैं आपसे पूछूंगी वो आपको लास्ट में क्वेश्चन मैं आपसे पूछती हूँ, तो प्लीज आंसर दिया कीजिए। देखिए ग्राम भोजक पूछा था CTET में कि ग्राम भोजक जो है किसे कहते हैं, तो देश के उत्तरी हिस्सों में गांव का प्रधान व्यक्ति ग्राम भोजक कहलाता है। तो जब भी क्वेश्चन में स्टेटमेंट में आता है बनकर कि क्या गांव का प्रधान व्यक्ति ग्राम भोजक कहलाता है, तो जी हाँ, यहाँ पर आपको एक लाइन मिल गया, ठीक है। अक्सर ये ये ग्राम भोजक होते क्या हैं, तो स्टेटमेंट में बना सकते हैं कि अक्सर एक ही परिवार के लोग इस पद पर कई पीढ़ियों तक बने रहते थे, यानी कि यह पद आनुवंशिक था। आनुवंशिक मतलब एक ही घर के लोग बनेंगे। ग्राम भोजक किसको कहते हैं, गांव का प्रधान व्यक्ति। ग्राम भोजक के पद पर आमतौर पर गांव का सबसे बड़ा भूस्वामी होता था, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है ना। स्टेटमेंट में कुछ भी पूछ सकता है CTET. साधारणतः इनकी जमीन पर इनके दास और मजदूर काम करते थे। इसके अतिरिक्त प्रभावशाली होने के कारण प्रायः राजा भी कर वसूलने का काम इन्हीं सौंप देते थे, ठीक है। ये न्यायाधीश का काम और कभी-कभी पुलिस का भी काम करते थे। ग्राम भोजक आपको पता है ना, गांव का प्रधान व्यक्ति कहलाता है। ग्राम भोजकों के अलावा अन्य स्वतंत्र कृषक भी होते थे। तो जो स्वतंत्र कृषक होते थे इनको हम क्या कहते थे, गृहपति, ये भी आपको याद रखना है। और इनमें ज्यादातर जो है ना छोटे किसान होते थे, ठीक है। और इसके अलावा कुछ स्त्री पुरुष थे जिनके पास अपनी जमीन नहीं होती थी, तो इन्हें दास कर्मकार जो है आते थे। देखो इनमें दास कर्मकार, अगर आपसे पूछे कि दास कर्मकार कौन होते हैं, तो वो स्त्री पुरुष होते हैं जिनके पास, मान लो कोई है इंसान जिसके पास अपनी खुद की जमीन नहीं है, तो उसको हम बोलेंगे दास कर्मकार। इसका मतलब ये होता है कि दूसरों की जमीन दे दिया जाएगा कि चलो ठीक है ये ले लो जमीन, तुम इस पे काम करो और अपनी जीविका चलाओ, ठीक है। तो ऐसे लोगों को दास कर्मकार कहते थे। अधिकांश गांव में लोहार, कुम्हार, बढ़ई तथा बुनकर जैसे कुछ शिल्पकार भी होते थे, ठीक है। तो जो जो हाईलाइटेड है आप नोट करते जाना और मैं आपको बताती भी रहती हूँ।
जितने लोग भी पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करके ही जाइएगा। अब तमिल रचनाओं से रिलेटेड क्वेश्चन ये पूछा था कि जो तमिल की प्राचीनतम रचनाएं हैं इनको क्या कहते हैं, तो इनको संगम साहित्य कहते हैं। याद रखिएगा, कहीं पर भी तमिल रचनाएं हैं ना तो उसका संबंध संगम साहित्य से है। और ये जो एनसीईआरटी के बुक में ये जो बॉक्स में बनाए रहते हैं ना, यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे हुए हैं, ठीक है। ये पहली लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है और इसकी रचना जो है ये भी आपको याद रखना है, तेईस सौ साल पहले की गई थी, क्योंकि अब जो है स्टेटमेंट में ये पूछेंगे, ठीक है, इसीलिए इनको संगम कहा जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। क्योंकि मदुरई के कवियों के सम्मेलनों में इनका संकलन किया जाता था। तो अगर आपसे पूछे कि किसमें, तो मदुरई के कवियों के सम्मेलन में, ठीक है। और गांव में रहने वालों के जिन तमिल नामों का उल्लेख यहाँ पर किया गया है वे संगम साहित्य में पाए जाते हैं। कुल मिलाकर जो तमिल की रचनाएं हैं उनको हम संगम साहित्य कहते हैं। That's it, कभी भूलना मत, ठीक है। अब चलो सिक्कों से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा था कि किसकी बनावट किस तरीके से होती है, ऐसा क्वेश्चन पूछा हुआ है, तो देखते हैं। पहले मैं आपको ये दिखाना चाहूंगी, ये देखिए आप यहाँ पर सिक्कों के डायग्राम्स देख सकते हो, अलग-अलग तरीके के बना हुआ है। पुरातत्वविदों को इस युग के हजारों सिक्के मिले हैं। सबसे पुराने जो है आहत सिक्के थे। ये क्वेश्चन पूछेगा, अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे पुराना सिक्का का नाम बताओ, तो आहत सिक्के जो करीब पाँच सौ साल चले, इसका निच, इसका जो चित्र है वो नीचे दिया गया, ये देखिए, ये रहा आहत सिक्के, ठीक है। ये किसके बने होते हैं, तो ये चांदी या तांबे के सिक्कों पर विभिन्न आकृतियों को आहत कर कर बनाए जाने के कारण इसे आहत सिक्का कहा जाता था। सबसे पहले एक क्वेश्चन बनेगा कि सबसे पुराना सिक्का का नाम बताओ, आहत सिक्के। ये किसके बने होते थे, तो ये चांदी और तांबे के बने होते थे और इस पर डिजाइन्स बना देते थे, इसीलिए इनको आहत कहा जाता था। तो आहत सिक्के के बारे में आपको याद रखना है, जो भी चीजें मैंने यहाँ पर बताई हैं। अब इसमें कुछ चीजें पूछी गई हैं, ये देखिए यहाँ पर देखिए, अब इसमें ना कुछ चीज़ें पूछी गई थी कि अभी जो रिसेंटली इसके पहले जो एग्जाम्स हुए हैं आप देखना पीवाई के उठाकर कि आहत सिक्के जो है उसका आकार कैसा होता था। तो सामान्यतः ये आयताकार और कभी-कभी वर्गाकार या गोल होते थे। ये तो धा-, ये या तो धातु की चादर को काट कर या धातु के चपटे गोलिकाओं से बनाए जाते थे। प्लीज याद रखिएगा, इन सिक्कों पर कुछ लिखा हुआ नहीं था, बल्कि इन पर कुछ चिन्ह ठप्पे से बनाए जाते थे। ये देखिए, ये आप देख सकते हो, ठप्पा बनाया गया है, ठप्पे से यहाँ पे चित्र बनाए जाते थे, ठीक है। इसीलिए इनको आहत सिक्के कहलाए, इसीलिए ठप्पे से बनाए गए हैं, इसलिए इनको आहत सिक्के गए कहे गए हैं। बस इतना ही आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये पूरा नोट कर लो, अदरवाइज जब मैं पीडीएफ देती हूँ ना तब भी अपने कॉपी में नोट करो, क्योंकि एनसीईआरटी का इतना मटीरियल आपको कहीं मिलेगा नहीं, मैं एक भी चीज़ इसमें छोड़ती नहीं हूँ, ठीक है। चलो अब इसके बाद से यहाँ पर देखो नगर से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो देखते हैं। नगर और अनेक गतिविधियों के केंद्र, यहां से पूछा हुआ है, ठीक है।
देखो, हमने इसके पहले चैप्टर में मैंने आपको मैप में दिखाया था कुछ नगर के बारे में। तो उदाहरण के लिए मान लो मथुरा, जो कि आपने पहले मैंने आपको दिखाया हुआ है, मथुरा मथुरा, ठीक है। तो यह 2500 साल से भी ज़्यादा समय से एक महत्वपूर्ण नगर रहा है। तो मथुरा के बारे में कि 2500 साल से भी ज़्यादा समय से महत्वपूर्ण नगर रहा है, क्योंकि यह यातायात और व्यापार के दो मुख्य रास्तों पर स्थित था। ये इसमें से एक रास्ता उत्तर पश्चिम से पूरब की ओर और दूसरा जो है उत्तर से दक्षिण की ओर जाने वाला था। शहर के चारों ओर किलेबंदी थी, इसमें अनेक मंदिर थे। आसपास के किसान, पशुपालक शहर में रहने वालों के लिए भोजन जुटाते थे। मथुरा जो है बेहतरीन मूर्तियां बनाने का केंद्र था। यहीं पर मैं आपको बताना चाहूंगी कि डेली दो बजे ज्योग्राफी की क्लास होती है, वो भी एनसीईआरटी। तो आप ये मत सोचो कि बस हिस्ट्री अगर आप पढ़ के पास हो जाएंगे तो ऐसा, ये गलतफहमी दिमाग से निकाल दो। अगर आप एसएसटी पास करना चाहते हैं तो आपको हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी और पेडागॉजी सब पढ़ना होगा, और हम इसीलिए एकदम टॉपिक वाइज चल रहे हैं। तो हिस्ट्री और ज्योग्राफी की डेली क्लास होती है, जैसे हिस्ट्री समाप्त होगा हम पॉलिटी और पेडागॉजी भी स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। तो अगर आपको पास करना है तो चैनल से बने रहें, क्योंकि फ्री में सब कुछ मैं आपको पढ़ा रही हूँ, तो इसका फ़ायदा उठाइए, ठीक है। तो देखो, आपको पता चल गया ना कि उत्तर से दक्षिण की ओर जाने वाला था, शहर के चारों ओर किले बंदी किले बंदी थी, इसमें अनेक मंदिर थे। आसपास के किसान तथा पशुपालक शहर में रहने वालों के लिए भोजन जुटाते थे। मथुरा बेहतरीन मूर्तियां बनाने का केंद्र था। तो अगर आपसे पूछा जाए कि क्या मथुरा में मूर्तियां बनाई जाती थी, तो जी हाँ, यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। अब देखिए, लगभग 2000 साल पहले मथुरा कुषाणों की दूसरी राजधानी बनी, तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। मथुरा एक धार्मिक केंद्र भी रहा, यहाँ बौद्ध विहार और जैन मंदिर है। तो जब भी मथुरा से रिलेटेड इंफॉर्मेशन आए तो बौद्ध विहार और जैन मंदिर है। यह कृष्ण भक्ति का एक महत्वपूर्ण केंद्र था, ये तो सभी को पता है। अब देखो, मथुरा में प्रस्तर खंडों तथा मूर्तियों पर अनेक अभिलेख मिले हैं, ठीक है। तो ये जो संक्षिप्त अभिलेख हैं जो स्त्रियों तथा पुरुषों द्वारा मठों या मंदिरों को दिए जाने वाले दान का उल्लेख करते हैं। तो जो वहां पे इनको अभिलेख मिले ना, उसमें ये दिखा गया कि ये मठ और मंदिर में जो दान दिए जाते हैं उसका उल्लेख है। प्रायः शहर के राजा, रानी, अधिकारी, व्यापारी, शिल्पकार इस प्रकार के दान करते थे। तो दानों का उल्लेख मिला है, दान का। उदाहरण के लिए मथुरा के अभिलेख में, याद रखिएगा ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, ये जो नीचे का है कि मथुरा के अभिलेख में क्या क्या मिला है। सुनारो, लोहारो, बुनकरो, टोकरी बुनने वालों, माला बनाने वालों और इत्र बनाने वालों के उल्लेख मिले हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए अब यहाँ से हम पढ़ते हैं शिल्प तथा शिल्पकार के बारे में। और एनसीईआरटी का एक एक बॉक्स वाला बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ये जो यहाँ पर है, यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा हुआ है, अभी देखेंगे। पूरा स्थलों से शिल्पों के नमूने मिले हैं, इनमें मिट्टी के बहुत ही पतले और सुंदर बर्तन मिले हैं। तो ये कहाँ से मिले हैं? पूरा स्थल से। जिन्हें लेकिन जो इसमें बर्तन इनमें नमूने मिले ना, तो मिट्टी के बहुत ही पतले और सुंदर बर्तन मिले हैं, याद रखिएगा बहुत ही पतले, जिन्हें उत्तरी काले चमकीले पात्र कहा जाता है। इसीलिए इनको उत्तरी काले चमकीले पात्र कहा जाता है, क्योंकि ये ज्यादातर उपमहाद्वीप के उत्तरी भाग में मिले हैं, इसीलिए इनको उत्तरी काले चमकीले पात्र कहा जाता है, ठीक है, पता चला। अब देखो, ध्यान रहे कि अन्य दूसरे शिल्पों के अवशेष नहीं बचे होंगे। जैसा कि विभिन्न ग्रंथों से हमें पता चलता है कि कपड़ों का उत्पादन बहुत महत्वपूर्ण था।
उत्तर में वाराणसी और दक्षिण में मदुरई इसके प्रसिद्ध केंद्र थे। यहाँ स्त्री पुरुष दोनों काम करते थे। तो कपड़ों के उत्पादन के लिए कौन फेमस था? उत्तर में वाराणसी, दक्षिण में मदुरई। ठीक है, क्या स्त्री पुरुष दोनों काम करते थे? जी हाँ। अनेक शिल्पकार तथा व्यापारी अपने अपने संघ बनाने लगे थे। देखो वहां पे जो शिल्पकार थे, व्यापारी थे, उन्होंने क्या सोचा कि चलो हम अपना अपना संघ बनाते हैं, और वो संघ बनाने लगे ना, उसी को श्रेणी कहते हैं। और ये इसलिए मैंने आपको ऐसे बताया क्योंकि यही क्वेश्चन पूछा था कि श्रेणी किसे कहते हैं। तो अगर आपको यही नहीं पता है कि शिल्पकार और व्यापारी जो अपने अपने संघ बनाने लगे उन्हीं को श्रेणी कहते हैं, तो आप तो श्रेणी का वर्ग समझ लोगे, सोचोगे कि श्रेणी में लगाना है, सूची बनानी है, बट नहीं, शिल्पकार और व्यापारियों के संघ को कहते, को कहते हैं श्रेणी। ठीक है, इंपॉर्टेंट है। शिल्पकारों की श्रेणियों का काम क्या होता था? तो प्रशिक्षण देना, कच्चा कच्चा माल उपलब्ध कराना, तैयार माल का वितरण करना था। जबकि व्यापारियों की जो श्रेणी, ये भी याद रखिएगा, जो यहाँ पे मैं बता रही हूँ ना, देखो शिल्पकार और व्यापारी के ही संघ को हम श्रेणी कहते हैं। तो शिल्पकार की श्रेणियों का काम क्या था? प्रशिक्षण देना और कच्चा माल उपलब्ध कराना तथा तैयार माल का वितरण कराना। वहीं पर जो व्यापारी थे इनका क्या काम था? तो इनका काम था कि श्रेणियां व्यापार का संचालन करती थी। जबकि व्यापारियों की श्रेणियां जो है, मान लीजिए आपको ट्रेडिंग करना है तो उसका संचालन करती थी व्यापारी। श्रेणियां जो है बैंकों के रूप में काम करती थी, जहां लोग पैसे जमा रखते थे। इस धन का निवेश लाभ के लिए किया जाता था, उससे मिले लाभ का कुछ हिस्सा जमा करने वालों को लौटा देते थे। फिर मठ आदि धार्मिक संस्थानों को दिया जाता था। तो यहाँ पे मैंने आपको सबसे पहले बताया कि श्रेणी किसे कहते हैं और शिल्पकार व्यापारी का काम क्या था, वो इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अभी हमने बर्तन के बारे में पढ़ा कि काले चमकीले पात्र, ये क्या है? उत्तरी काले चमकीले पात्र क्यों कहते हैं? क्योंकि ये उपमहाद्वीप के उत्तरी भाग में मिले हैं। ठीक है, देखो ये जो बर्तन थे ना, उत्तरी काले चमकीले पात्र, चमके पात्र, ये एक कठोर चाक निर्मित धातु की तरह दिखने वाले तथा चमकदार काली सतह वाले पात्र हैं। इसे बनाने के लिए कुम्हार मिट्टी के बर्तनों को भट्टों पर उच्च तापमान पर रखते थे, जिसके परिणाम स्वरूप इन बर्तनों की जो बाहरी सतह है ना, वो काली हो जाती थी। ठीक है, वो जब काली हो जाएगी तो इन पर एक पतली काली लेप भी लगाई जाती थी, जो इस बर्तन को शीशे जैसी चमक प्रदान करती थी। ठीक है, तो आप समझ गए ये काला क्यों होता था। सबसे पहले तो उसको उच्च तापमान पे रखेंगे तो बाहरी सतह काली हो जाएगी, फिर इन पर हम काली लेप भी लगा देंगे, इसलिए शीशे जैसा दिखता था। तो समझ में आया कि काले चमक पात्र का मतलब क्या है, कैसे बनता है। और ये कठोर चाक निर्मित धातु की तरह दिखने वाला चमकदार काली सतह वाले पात्र हैं। ठीक है, देखो बेसिकली हम वन बाय वन क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि हमें नहीं पता ना कि CTET क्या पूछेगा। तो अगर आप वन बाय वन पढ़े रहोगे तो कहीं ना कहीं दिमाग में चीज़ें रहती हैं। ऐसा नहीं है कि आप जो चीज़ें पढ़ रहे हो ना कि वो पूरा निकल जाएगा, जी नहीं, तो ये एग्जाम में काम आएगा। ठीक है, अब सूत काटने और बुनने के कुछ नियम थे और ये नियम अर्थशास्त्र के हैं। कल हमने पढ़ा था अर्थशास्त्र की किताब किसने लिखा है बताओ, तो चाणक्य और कौटिल्य, चाणक्य या कौटिल्य दोनों एक ही हैं, उन्हीं का नाम है चाणक्य कौटिल्य। और मुझे आप बताइए कि ये किसके शासन में जो है ये जो है ये कवि था, इसका नाम बताओ। ठीक है, देखो ये जो नियम है ना, सूत काटने बुनने के नियम, ये अर्थशास्त्र के हैं। देखो ऊन, पेड़ों की छाल, कपास, पटुआ तथा सन को तैयार करने के काम में विधवाओं, सक्षम अक्षम अक्षम महिलाओं, भिखड़ियों, वृद्धा वेश्याओं, राजा के अवकाश प्राप्त दासियों, सेविकाओं, इन सभी को लगाया जाता था, ठीक है। इसमें उसके बाद से क्या होता था कि इन्हें इनके काम के और गुणवत्ता के अनुसार पारिश्रमिक देना चाहिए। जिन महिलाओं को बाहर निकालने की अनुमति नहीं है, मान लो कुछ महिलाएं थी वो घर से बाहर नहीं जाती हैं, तो वो अपनी दासियों को भेजकर कच्चे माल मंगवाती थी, फिर तैयार माल उन्हें भिजवा दे भिजवा सकती हैं, ठीक है। वे औरतें जो कारखाने तक जा सकती हैं उन्हें अपना माल कारखाने तक तड़के ले जाना पड़ता था, जहां उन्हें पारिश्रमिक मिलता था। इस समय माल को अच्छी तरह जांचने के लिए रोशनी रहती थी। अगर निरीक्षक उस औरत की तरफ देखता है या उधर उधर की बातें करता है तो उसे सजा मिलनी चाहिए, ठीक है। मान लो अगर औरत ने अपना काम पूरा नहीं किया तो उसे जुर्माना देना होगा, इसके लिए उसका अंगूठा भी काटा जा सकता है। तो ये कुछ नियम थे सूत काटने और बुनने के नियम, जो कि मैंने आपको बता दिया है। यहाँ से जब भी पूछेगा तो एक इंटरेस्टिंग सी स्टोरी है, आपको समझ में आ जाएगा। अब देखो ये जो सूक्ष्म निरीक्षण, ये कुछ पत्थर मिले, आप ये पत्थर के डिजाइन देखिए, और कहाँ पर अरिका मेडू, और ये अरिका मेडू कहाँ पे है, पांडु पुदुचेरी में है, ठीक है। तो जब भी आपसे पूछा जाए कि अरिका मेडू कहाँ है, कभी कभी पूछता है डायरेक्ट, तो पुदुचेरी में है, ठीक है। तो अरिका मेडू पुदुचेरी में लगभग 2200 से 1900 साल पहले अरिका मेडू एक पतन था, ठीक है। और यहाँ दूर दूर से आए जहाजों में सामान उतारे जाते थे। आपको पता है ना पतन का मतलब जहाँ पे समुद्र जो है रुकता है। यहाँ ईंटों से बना एक ढांचा मिला, ये देखिए ये रहा ईंट, जो संभवतः गोदाम रहा हो। यहाँ भूमध्य सागरीय क्षेत्र के एनफोरा जैसे पात्र मिले हैं। तो अरिकामेडु में किस तरीके के पात्र मिले हैं, एनफोरा जैसे पात्र। इनमें शराब या तेल जैसे तरल पदार्थ रखे जा सकते थे, ये नाम याद रखिएगा। इनमें दोनों तरफ से पकड़ने के लिए हत्थे लगते हैं। साथ ही यहाँ एरेटाइन जैसे मुहर लगे लाल चमकदार बर्तन भी मिले हैं। इन्हें इटली के एक शहर के नाम पर एरेटाइन पात्र के नाम से जाना जाता है। इस मुहर लगे सांचे पर गीली चिकनी मिट्टी को दबाकर बनाया जाता था। कुल मिलाकर ये जो अरिका मेडू है ये पुदुचेरी में है और ये एक पतन था जो कि जहाँ पर समुद्र दूर दूर से आए जहाज जो है रुकते थे। यहाँ पे ईंटों से बना ढांचा मिला, ठीक है। और यहीं पर आपको एनफोरा जैसे पात्र मिले जिसमें शराब तेल जैसे पदार्थ रखे जा सकते थे। तो सारी चीज़ मैंने आपको बता दी। और ये आपको जो पत्थर दिख रहा है ये अभिलेखित, आ, मैंने अभी आपको जैसे बताया कि ऐसे कुछ पत्थर भी मिले हैं। अभिलेखित मिट्टी के बर्तन, कई बर्तनों पर ये जो है ना ब्राह्मी लिपि में अभिलेख मिले हैं। बहुत सारे ऐसे बर्तन मिले, जैसे कि इसके पहले आपने पढ़ा था ना ब्राह्मी लिपि, तो यहाँ पर ना ब्राह्मी लिपि के कुछ अभिलेख मिले। प्रा, प्रारंभ में तमिल भाषा के लिए इसी लिपि का प्रयोग किया जाता था, इसीलिए इसे तमिल ब्राह्मी अभिलेख भी कहते हैं। तो तमिल ब्राह्मी अभिलेख क्यों कहते हैं बताओ? क्योंकि तमिल भाषा के लिए इस लिपि का प्रयोग करते थे। और यहाँ पर ये लिखा हुआ है तमिल ब्राह्मी लिपि, आप देख सकते हैं, हम लोग पढ़ नहीं सकते हैं।
तो चलिए यहाँ पे आपने कुछ चीजें पढ़ ली। अरिकामेडु पुदुचेरी में है, जो जो इन्फॉर्मेशन थी मैंने आपको बता दिया। अब यहीं पर क्या हुआ ना कि कुछ ऐसे भी बर्तन मिले हैं जिनका डिजाइन तो रोम का था, किंतु वे यहीं बनाए जाते थे। रोम का डिजाइन है बट बनाया यहीं पे जाता था, पुदुचेरी में ही। यहाँ रोमन लैंप, शीशे के बर्तन तथा रत्न भी मिले हैं, साथ ही छोटे छोटे कुंड मिले हैं। तो याद रखिएगा क्या क्या मिला है, जो संभवतः कपड़ों की रंगाई के पात्र रहे होंगे। यहाँ पर शीशे और अर्ध बहुमूल्य पत्थरों से बने पत्थरों से मन के बनाने के पर्याप्त साक्ष्य मिले हैं, ठीक है। तो क्या क्या साक्ष्य मिला है बताओ? कपड़ों की रंगाई के पात्र, यहाँ पर शीशे, अर्ध बहुमूल्य पत्थर से मन के बनाने के पर्याप्त साक्ष्य मिले हैं। ओके, चलिए अब ये रहा, इसमें से बेसिकली यहाँ से उतना कुछ पूछा नहीं जाता है, तो पीडीएफ रहेगा तो आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। एक दो मैंने बस बताया है, बट यहाँ से अभी तक क्वेश्चन पूछा नहीं गया है, एक भी नहीं आया है, ठीक है। अब यहाँ से आपसे पूछा जाएगा व्यापार और व्यापारी। देखो हमने अभी जो है काले पॉलिश बर्तन के बारे में पढ़ा, पढ़ा है कि नहीं, ऊपर जो मैंने आपको बताया। तुमने उत्तरी काले पॉलिश वाले बर्तनों के बारे में पढ़ा है। ये खूबसूरत बर्तन खास तौर से इनकी कटोरियां तथा थालियां आपको उपमहाद्वीप के अनेक पुरास्थल से मिले हैं, ठीक है। अब सवाल उठता है कि इन जगहों पर ये बर्तन कैसे पहुंचे होंगे। ऐसा अनुमान अनुमान लगाया जाता है कि जहां ये बनते थे ना, वहां से व्यापारी इन्हें ले जाकर अलग अलग जगहों पर बेचते थे, ठीक है। उत्तरी काले काले पॉलिश बर्तन की बात हो रही है। जैसे कि मान लो अब ये नीचे वाला क्वेश्चन जो है ना, इतना मैंने हाईलाइट किया ये बॉक्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले याद रखिएगा कि दक्षिण भारत सोना, मसाले, खास तौर पर काली मिर्च तथा कीमती पत्थरों के लिए प्रसिद्ध था। तो आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि दक्षिण भारत किस चीज़ के लिए फेमस था, तो किसके लिए था? सोना के लिए, मसाले के लिए और काली मिर्च तथा कीमती पत्थर के लिए, याद रखिएगा। अब काली मिर्च की रोमन साम्राज्य में इतनी ज़्यादा मांग थी ना कि इसको काले सोने के नाम से बुलाते थे। ये क्वेश्चन एक बार पूछा हुआ है, एक बार क्या कई बार, कि काला सोना किसे कहते हैं। बहुत सारे लोग ना कोयला लगा देते हैं, बट नहीं, ये काली मिर्च को कहते हैं। क्यों? क्योंकि इसकी बहुत ज़्यादा मांग थी, ठीक है। व्यापारी इन सामानों को समुद्री जहाज, सड़कों के रास्ते रोम पहुंचाते थे, ठीक है। दक्षिण भारत में ऐसे अनेक जो हैं रोमन सो, सोने के सिक्के मिले हैं। इसे यह अंदाजा लगाया जाता है कि उन दिनों रोम के साथ बहुत अच्छा व्यापार चल रहा था। बेसिकली ये काली मिर्च वाली लाइन याद रखिएगा। और दक्षिण भारत किस चीज़ के लिए फेमस था आपको याद रखना है, ठीक है, सारे नाम। चलो अब व्यापार से जुड़ी एक कविता है। पता है आपको ये जो कविता है ना, इसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा था। क्वेश्चन ये पूछा था ना कि मूंगे मूंगे जो है कहाँ पे मिलती हैं, ये पूछा था कि मोतियां कहाँ पर मिलती हैं, चंदन की लकड़ियां कहाँ पर मिलती हैं, काली मिर्च की गठरियां कहाँ पर मिलती है, रत्न और सोना कहाँ पर मिलता है। बहुत सारे लोग सोचेंगे अरे ये तो कविता है बस छोड़ दो, नहीं, इसमें से पूछा हुआ है। कैसे देखो, व्यापार के प्रमाण हमको संगम कविताओं से मिला हुआ है, ठीक है। अब ये नीचे कविता जो लिखी गई है यहीं से क्वेश्चन बना था। ये क्वेश्चन बना कि समुद्री जहाजों पर लगाए गए तेज तर्रार घोड़े गाड़ियों पर काली मिर्च की गठरियां, हिमालय, ठीक है, ये दो लाइन तो नहीं उतना इंपॉर्टेंट है, बट यहाँ से इंपॉर्टेंट है। हिमालय से क्या मिला? तो हिमालय से हमको रत्न और सोना मिला। तो जब भी आपसे क्वेश्चन पूछे कि रत्न और सोना कहाँ से मिला है, हिमालय से मिला है। चंदन की लकड़ियां कहाँ से मिली है? तो दक्षिण की पहाड़ियां से। मोती कहाँ से मिले हैं? तो दक्षिण सागर के मोती और पूर्वी सागर के मूंगे, ठीक है। और गंगा और कावेरी की फसलें और श्रीलंका से आए खाद्यान्न, म्यांमार के बने मिट्टी के बर्तन और दुर्लभ कीमती आयात। तो ये बेसिकली कविता है, बट इसमें से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेगा कि रत्न और सोना कहाँ से मिला है बताओ। अब जिसने पढ़ा ही नहीं है वो क्या बताएगा? हिमालय से। मान लो मैं आपसे पूछूं कि मूंगे कहाँ पे हैं, तो पूर्वी सागर में मिलेंगी, मोतियां तो दक्षिण सागर में, और म्यांमार से क्या बना तो मिट्टी के बर्तन। ये कविता इसीलिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है, समझ गए। चलो अब यहाँ पर देखो, व्यापारियों ने ना कई समुद्री रास्ते भी खोज निकाले। इनमें से कुछ जो है समुद्र के किनारे चलते थे, कुछ अरब सागर और बंगाल की खाड़ी पर पार करते थे। नाविक मानसूनी हवा का फायदा उठाकर अपनी यात्रा जल्दी पूरी कर लेते थे। वे अफ्रीका या अरब पूर्वी तट के इस महाद्वीप के पश्चिमी तट पर पहुंचना चाहते थे। दक्षिणी पश्चिमी मानसून के साथ चलना पसंद करते थे। इन लंबी यात्राओं के लिए मजबूत जहाजों का निर्माण किया जाता था, ठीक है। तो अब चलो, इसमें से उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट आप ध्यान रखिएगा। समुद्र तटों से लगे राज्य, देखो आपको इंडिया का मैप पूरा अच्छे से याद रखना है, ठीक है। तो इन महाद्वीप के दक्षिणी भाग में ना बड़ा तटीय प्रदेश है। इनमें बहुत से पहाड़, पठार और नदी के मैदान हैं। नदियों के मैदान इलाकों में कावेरी का मैदान सबसे उपजाऊ है। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछें कि नदियों के मैदानी इलाकों में सबसे उपजाऊ कौन सा मैदान है, तो कावेरी का मैदान। ये पूछा हुआ है, इसीलिए मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे पता चल गया। अब यहाँ पर क्या है कि मैदानी इलाकों तथा तटीय इलाकों के सरदारों और राजाओं के पास धीरे धीरे काफी संपत्ति और शक्ति हो गई। संगम कविताएं आपने पढ़ा होगा, संगम कविताओं में मुवेंदार हमने भी पढ़ा था ना, मुवेंदार की चर्चा मिलती है। यह एक तमिल शब्द है। तो मुवेंदार क्या है? एक तमिल शब्द है जिसका अर्थ होता है तीन मुखिया। ये क्वेश्चन पूछा हुआ है कि मुवेंदार का अर्थ क्या है, इसका अर्थ है तीन मुखिया। ये एक तमिल शब्द है, इसका प्रयोग तीन शासक परिवारों के मुखियाओं के लिए किया गया है। तो जो तीन शासक परिवार के मुखिया थे उनके लिए किया गया है। इन मुखियाओं का नाम आता है, बार बार पूछता है, चोल, चेर, पांड्या। जब भी आपसे क्वेश्चन पूछे कि मुवेंदार कौन है, कौन है वो तीन मुखिया, तो उसका नाम बताइए, चोल, चेर, पांड्या। ये ये नाम आपको याद रखना है, जो करीब तेईस सौ साल पहले दक्षिण भारत में काफी शक्तिशाली माने जाते थे। कब? तेईस सौ साल पहले। किसमें? दक्षिण भारत में। इन तीनों मुखियाओं के अपने अपने दो सत्ता केंद्र थे। इनमें से एक तटीय हिस्से में और दूसरा अंदरूनी हिस्से में थे। तो आपसे पूछेगा इनके कितने केंद्र थे, तो दो दो सत्ता केंद्र थे, एक तटीय हिस्से में, दूसरा अंदरूनी हिस्से में। इस तरह छह केंद्रों में से दो बहुत महत्वपूर्ण थे, एक चोलों का पतन पुहार या कावेरीपट्टनम और दूसरा पांड्यों की राजधानी मदुरई। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछेगा कि इनका जो पतन पुहार या कावेरीपट्टनम और दूसरा पांड्यों की राजधानी कहाँ पर थी, तो मदुरई, ठीक है।
ये प्लीज याद रख लीजिएगा इसका अर्थ, ठीक है ना, जो जो मैंने आपको बताया है कि इतने क-, ये पूरा ही आप, अ, अ, इंपॉर्टेंट है, यहाँ से पूछा जाएगा। अब इसके बाद से देखो, और ये चोल चेर पांड्या तो आप जानते ही हैं, कितनी बार पूछा हुआ है। ये मुखिया ना क्या करते थे, लोगों से नियमित कर के बजाय ना मु-, अ, उपहारों की मांग करते थे। तो ये जो चोल चेर पांड्या है ये क्या करते थे, रेगुलर जो कर नहीं लेते थे, ये गिफ्ट की मांग करते थे। कभी-कभी ये सैनिक अभियानों पर भी निकल पड़ते थे और आसपास के इलाकों से शुल्क वसूल कर लाते थे। इनमें से कुछ धन वे अपने पास रखते थे, बाकी अपने समर्थक, रिश्तेदार, सिपाही, कवियों के बीच बांटते थे। अनेक संगम कविताओं ने उन मुखियाओं की प्रशंसा में कविताएं भी लिखी हैं जो उन्हें कीमती जवाहरत, सोने, घोड़े, हाथी, रथ या सुंदर कपड़े दिया करते थे। तो इन लोगों ने तारीफ भी बहुत की है। बाकी आप यहाँ पर देख सकते हो कि इसके लगभग जो है 200 वर्षों के बाद यहाँ पर देखिए पश्चिम भारत में देखो, अभी हमने चोल चेर पांड्या के बारे में पढ़ा कि ये कैसे काम करते थे और मुवेंदार इनको कहते थे, इसका मतलब होता है तीन मुखिया। अब हम सातवाहन के बारे में पढ़ेंगे। इसके लगभग 200 वर्षों के बाद पश्चिम भारत में सातवाहन नामक राजवंश का प्रभाव बढ़ गया। कब? 200 वर्षों के बाद। सातवाहनों का सबसे प्रमुख राजा कौन था? गौतमी पुत्र श्री सतकर्णी। याद रखिएगा कि सातवाहन का सबसे प्रमुख राजा का नाम क्या है, तो गौतमी पुत्र, मतलब गौतमी का पुत्र कौन था? सातकर्णी था। उसके बारे में हम, हमें उसकी माँ गौतमी बलश्री द्वारा दान किए गए एक अभिलेख से पता चलता है। तो देखो सबसे पहले याद रखना कि सातवाहन नामक राजवंश का प्रभाव बढ़ा पश्चिमी भारत में, जिसका प्रमुख राजा था श्री सातकर्णी। और इसकी मम्मी का नाम क्या था? गौतमी बलश्री। और इन्होंने जो दान दिया था ना, उसी के अभिलेख से पता चला कि अच्छा, मतलब कि सातवाहन नामक राजवंश भी था कोई, ठीक है। इनके अभिलेख से पता चलता है कि वह और अन्य सभी सातवाहन शासक दक्षिणापथ के स्वामी कहे जाते थे। तो क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि दक्षिणापथ के स्वामी किसे कहा जाता है, तो वो कहा जाता है सातवाहन शासक को। नाम क्या था? गौतमी पुत्र श्री सातकर्णी। दक्षिणापथ के जो स्वामी है ना, इस ये इतना इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट मार्क करके लिख लेना कि ये क्वेश्चन पूछा था कि दक्षिणापथ के स्वामी का नाम सातवाहन शासक। दक्षिणापथ का शाब्दिक अर्थ, जैसे मुवेंदर का शाब्दिक अर्थ पढ़ा ना आपने कि तीन मुखिया, वैसे ही दक्षिणापथ का शाब्दिक अर्थ है कि दक्षिण की ओर जाने वाला रास्ता, बस इतना ही है, ठीक है। और ये पूरे दक्षिण क्षेत्र के लिए यही नाम प्रचलित था। श्री सातकर्णी ने पूर्वी, पश्चिमी तथा दक्षिणी तटों पर अपनी सेनाएं भेजी थी, ये भी आप याद रखिएगा, ठीक है। चलो इतना आपने पढ़ा, अब रेशम मार्ग के बारे में पढ़ लेते हैं और कुषाण के बारे में। देखो सबसे पहले कुछ चीजें मैं आपको यहाँ पर बता रही हूँ, ये ऊपर का आप पढ़ लेना। बट सिल्क रूट पर नियंत्रण रखने वाले शासकों में सबसे प्रसिद्ध कौन था? कुषाण था। तो जब भी आपसे पूछे कि सिल्क रूट पर कंट्रोल करने वाला फेमस कौन था, तो कुषाण था। करीब 2000 साल पहले मध्य एशिया तथा पश्चिमोत्तर भारत पर इनका शासन था। पेशावर और मथुरा जो है इनके दो मुख्य शक्तिशाली केंद्र थे। तो कुषाणों का शक्तिशाली केंद्र कौन था? पेशावर और मथुरा। तक्षशिला भी इनके राज्य का हिस्सा था। इनके शासनकाल में ही सिल्क रूट की एक शाखा मध्य एशिया से होकर सिंधु नदी के मुहाने के पतनों तक जाती थी। फिर यहाँ से जहाजों द्वारा रेशम पश्चिम की ओर रोमन साम्राज्य तक पहुंचता था। तो बेसिकली आपसे पूछा जाएगा कि सिल्क रूट पर जो है नियंत्रण रखने वाले शासक में सबसे प्रसिद्ध कौन था? कुषाण था। दो शक्तिशाली केंद्र थे, पेशावर, मथुरा, ठीक है। और ये लाइन बस।
तो देखना, देखा आपने कि हमने बहुत सारी चीज़ें आज जो है पढ़ी हैं सब। तो मैं आपसे कुछ क्वेश्चन पूछना चाहूँगी, ठीक है। सबसे पहले आप मुझे बताओ, लोहा का जो प्रयोग है वो कितने कब स्टार्ट हुआ और कहाँ पे हमको मिला है? संगम जो है किसे कहते हैं, पतन किसे कहते हैं, श्रेणी अभी आपको मैंने बताया, ठीक है, और रेशम मार्ग के बारे में आप मुझे बताइए, ठीक है। अब यहाँ पर जो जो चीज़ें लिखी है ना, ये इसीलिए नहीं लिखा गया है कि बस ऐसे ही छोड़ दो। इसका आंसर बताओ। तमिल में बड़े भूस्वामी को क्या कहते थे? ग्राम भोजकों की जमीन पर प्रायः किसके द्वारा खेती की जाती थी? तमिल तमिल के हलवाहे को हम क्या कहते थे? अधिकांश गृहपति किसके भूस्वामी होते थे? ठीक है, ग्राम भोजक के काम बताओ और ये शक्तिशाली क्यों थे? और गांव तथा शहरों दोनों में रहने वाले शिल्पकारों की सूचियां बनाइए। अब यहाँ से सही जवाब ढूंढना है आपको। ये जो आहत के सिक्के थे ये किसके बने होते थे? चांदी, सोना, टिन, हाथी के दांत, ठीक है। मथुरा में क्या महत्वपूर्ण था? अभी हमने पढ़ा ना, गांव, पतन, धार्मिक केंद्र। मथुरा किस चीज के लिए जाना जाता है बताइए, इसमें से कौन सा होगा आंसर? श्रेणी किसे कहते हैं? अभी हमने पढ़ा था, शासक को, शिल्पकार को, कृषक को, पशुपालकों का, किसे कहते हैं श्रेणी? देखिए अगर आपने इसका आंसर दिया ना तो then आपको लगेगा कि यस आपने कुछ पढ़ा है, कुछ सीखा है। बाकी यहाँ पर देखिए कुछ जो महत्वपूर्ण जो तिथियां हैं वो लिखा हुआ है। लोहे का प्रयोग, संगम साहित्य, अरिकामेडु का पतन, रेशम बनाने की कला की खोज, चोल चेर पांड्या, ये सब कुछ लिखा हुआ है। तो ये तो पीडीएफ में मिल ही जाएगा आपको, आप आराम से पढ़ सकते हो। तो ये आज की क्लास थी, बारह बजे ख़त्म। बाकी दो बजे आपका ज्योग्राफी मतलब भूगोल की क्लास स्टार्ट है। और कल पहली क्लास हुई थी, आज दूसरी क्लास। देखिए बस एक चीज़ मैं बोलना चाहूँगी कि बस ईमानदारी से पढ़ते जाओ, आपका पेपर बहुत अच्छा होगा CTET दिसंबर में। आप में से जितने लोग इस वीडियो को देख रहे हैं ना, साथ में नोट्स बना रहे हैं, मैं एक चीज़ कह सकती हूँ कि CTET Paper 2 में आप सभी पास हो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। और जाते जाते प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बस आप सपोर्ट करते जाइए और इसी तरीके से मैं आप सभी को क्लास देती रहूँगी।